Spinal कॉर्ड इंजरी का इलाज एक जटिल सवाल। Spinal कॉर्ड इंजरी एक गंभीर स्थिति है और इसका कोई एकल जादुई इलाज अभी तक नहीं मिला है। इंजेक्शन से इलाज, कुछ शोधकर्ता ऐसे इंजेक्शन विकसित करने की कोशिश कर रहे हैं जो क्षतिग्रस्त spinal कॉर्ड को ठीक कर सकें। ये इंजेक्शन नई नसों के विकास को बढ़ावा दे सकते हैं या क्षतिग्रस्त नसों की मरम्मत कर सकते हैं। वर्तमान स्थिति, हालांकि इस क्षेत्र में अभी तक कोई ऐसा इंजेक्शन नहीं आया है जो व्यापक रूप से उपलब्ध हो या पूरी तरह से सफल हो। कई चुनौतियां हैं, जैसे कि शरीर द्वारा इंजेक्शन को अस्वीकार करना या इंजेक्शन का प्रभावी ढंग से क्षतिग्रस्त क्षेत्र तक पहुंचना। अन्य उपचार, spinal कॉर्ड इंजरी के लिए कई अन्य उपचार विकल्प भी हैं, जैसे कि surgery, फिजिकल थेरेपी और दवाएं। ये उपचार लक्षणों को कम करने और मरीज की जीवन की गुणवत्ता में सुधार करने में मदद कर सकते हैं। कब आएगा इलाज? ये कहना मुश्किल है कि spinal कॉर्ड इंजरी का कोई पूरी तरह से सफल इलाज कब आएगा। शोध जारी है और नए उपचार विकल्प लगातार विकसित हो रहे हैं। आप क्या कर सकते हैं? डॉक्टर से संपर्क करें। यदि आपको spinal कॉर्ड इंजरी है तो अपने डॉक्टर से बात करें। वे आपको आपके विशिष्ट मामले के लिए सबसे अच्छे उपचार विकल्पों के बारे में बता सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए ऑनलाइन खोजें। विश्वसनीय स्रोतों से spinal कॉर्ड इंजरी के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करें। क्लिनिकल परीक्षणों में भाग लें। नए उपचार विकल्पों के विकास में मदद करने के लिए क्लिनिकल परीक्षणों में भाग लेने पर विचार करें। मुख्य बात यह है कि आशा न खोएं। शोधकर्ता इस क्षेत्र में लगातार प्रगति कर रहे हैं और भविष्य में बेहतर उपचार विकल्प उपलब्ध होने की उम्मीद है। अधिक जानकारी के लिए आप इन संसाधनों का उपयोग कर सकते हैं। भारत सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय की वेबसाइट, यहाँ आपको spinal कॉर्ड इंजरी से संबंधित विभिन्न योजनाओं और संसाधनों के बारे में जानकारी मिल सकती है। स्थानीय अस्पतालों और न्यूरोलॉजिस्ट, वे आपको spinal कॉर्ड इंजरी के बारे में विस्तृत जानकारी दे सकते हैं और आपके लिए उपयुक्त उपचार विकल्पों का सुझाव दे सकते हैं। कृपया ध्यान दें, यह जानकारी केवल सामान्य जानकारी के लिए है और किसी भी चिकित्सा सलाह के रूप में नहीं ली जानी चाहिए। किसी भी चिकित्सा समस्या के लिए हमेशा अपने डॉक्टर से सलाह लें। स्पाइन कार्ड में इंजेक्शन कौन सा डॉक्टर लगाता है, ये जानने के लिए आपको एक न्यूरोलॉजिस्ट या एक स्पाइन सर्जन से संपर्क करना चाहिए। ये डॉक्टर रीढ़ की हड्डी से संबंधित समस्याओं के विशेषज्ञ होते हैं और वे ही आपको बता सकते हैं कि आपको किस तरह का इंजेक्शन चाहिए और कहां से ये करवा सकते हैं। क्योंकि स्पाइन कार्ड बहुत संवेदनशील होता है, इसलिए इस तरह का इंजेक्शन हमेशा एक अनुभवी डॉक्टर के द्वारा ही करवाना चाहिए। यहाँ कुछ चीज़ें हैं जो आपको एक डॉक्टर चुनने से पहले ध्यान में रखनी चाहिए। डॉक्टर का अनुभव, देखें कि डॉक्टर के पास स्पाइन इंजेक्शन लगाने का कितना अनुभव है। डॉक्टर की योग्यता, डॉक्टर की योग्यता और प्रशिक्षण के बारे में जानकारी प्राप्त करें। अस्पताल की सुविधाएं, जिस अस्पताल में आप इंजेक्शन करवाना चाहते हैं वहां की सुविधाएं कैसी हैं ये भी जांच लें। अन्य मरीजों की राय, अन्य मरीजों से डॉक्टर के बारे में पूछें।
यहाँ कुछ तरीके हैं जिनसे आप एक अच्छा डॉक्टर ढूंढ सकते हैं। अपने परिवार के डॉक्टर से पूछें, वे आपको एक अच्छे न्यूरोलॉजिस्ट या स्पाइन सर्जन के बारे में बता सकते हैं। ऑनलाइन खोज करें, आप इंटरनेट पर अपने शहर के न्यूरोलॉजिस्ट या स्पाइन सर्जन की खोज कर सकते हैं। अपने दोस्तों और रिश्तेदारों से पूछें, हो सकता है कि आपके किसी दोस्त या रिश्तेदार ने पहले स्पाइन इंजेक्शन करवाया हो। ध्यान दें, यह जानकारी केवल सामान्य जानकारी के लिए है। किसी भी चिकित्सा सलाह के लिए हमेशा अपने डॉक्टर से संपर्क करें। अगर आपको और कोई जानकारी चाहिए तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। स्पाइन कार्ड में इंजेक्शन के लिए आप द स्पाइन क्लिनिक में जा सकते हैं। यह clinic Anideep tower 201 radium road, Maharaja hotel के सामने, अहीरतोली, रांची, झारखंड आठ लाख चौंतीस हजार एक, भारत में स्थित है। आप इस क्लिनिक के बारे में अधिक जानकारी यहाँ प्राप्त कर सकते हैं। द स्पाइन क्लिनिक. यहाँ कुछ अन्य विकल्प भी हैं। डॉक्टर अमित कुमार अमान्य यूआरएल हटाया गया। यह clinic Anideep tower 201 radium road, Maharaja hotel के सामने, अहीरतोली, रांची, झारखंड आठ लाख चौंतीस हजार एक, भारत में स्थित है। आप इस क्लिनिक के बारे में अधिक जानकारी यहाँ प्राप्त कर सकते हैं। डॉक्टर अमित कुमार अमान्य यूआरएल हटाया गया। डॉक्टर अजय कुमार अमान्य यूआरएल हटाया गया। यह clinic Anideep tower 201 radium road, Maharaja hotel के सामने, अहीरतोली, रांची, झारखंड आठ लाख चौंतीस हजार एक, भारत में स्थित है। आप इस क्लिनिक के बारे में अधिक जानकारी यहाँ प्राप्त कर सकते हैं। डॉक्टर अजय कुमार अमान्य यूआरएल हटाया गया। कृपया ध्यान दें कि यह सूची केवल एक उदाहरण है और आपके क्षेत्र में अन्य विकल्प भी हो सकते हैं। आपको अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए कि कौन सा विकल्प आपके लिए सबसे अच्छा है।